दोस्तों Study91 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप सभी के सामने हाजिर हूं 15 दिसंबर के सबसे महत्वपूर्ण करंट अफेयर के प्रश्नों को लेकर। जी हां दोस्तों, आइए देखते हैं कि 15 दिसंबर के सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न हमारे लिए कौन-कौन से हैं। ठीक है, इसके साथ ही साथ दोस्तों जो हमारे पीछे के प्रश्न मैं उनका रिवीजन भी आपको कराऊंगा ताकि आपकी तैयारी और भी ज्यादा बेजोड़ स्तर पर हो जाए। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास को। और आपके सामने दोस्तों मैं बताना चाहूंगा Study91 बहुत सारे ऑनलाइन कोर्स को लेकर आया है। ऊपर एक जो है नंबर दिया गया हमारे हेल्पलाइन नंबर, आप उस पर कॉल करके किसी भी तरह की समस्या का समाधान कर सकते हैं या फिर हमारे नए कोर्सेज के बारे में इंक्वायरी कर सकते हैं, जो कि UP TET, super TET, NTA NET. जी हां दोस्तों, फर्स्ट पेपर की एक बैच लॉन्च हो रही है, NTA NET first paper Hindi individual का, तो क्या कहना, बहुत ही गजब की बैच चल रही दोस्तों। उसी प्रकार लेखपाल की बैच भी चल रही है। रेलवे में याद रखेगा सीबीटी टू और ग्रुप डी, इन दोनों का बैच आ चुका है। और मैथ इंडिविजुअल और साथ ही साथ यूपी पुलिस हमारे लेटेस्ट कोर्स हैं, तो जल्दी से आप इन्हें ज्वाइन कीजिए। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। पहला सवाल आज का, ध्यान से सोच समझकर जरा जवाब दीजिएगा। पहला सवाल क्या है, काश कि ऐसा देश अपने देश में हो जाता, मतलब ऐसा काम अपने देश में हो जाता तो क्या बात रहता, गजब का काम हुआ दोस्तों। कह रहा है कौन सा देश साढ़े चार दिन का कार्य सप्ताह, मतलब समझते हैं एक सप्ताह में भैया केवल साढ़े चार दिन काम करना है। कितना? साढ़े चार दिन काम करना है। ठीक है, तो याद रखेगा ऐसा कार्य सप्ताह लागू करने वाला पहला देश कौन बना, तो याद रखेगा उस देश का नाम है सऊदी अरब। जी हां दोस्तों, सऊदी अरब। यही सोच रहे हैं? नहीं यार, सऊदी अरब नहीं, उस देश का नाम है, क्या नाम है? संयुक्त अरब अमीरात। क्या नाम है? संयुक्त अरब अमीरात। कंफ्यूज मत होइएगा, वैसे ज्यादातर लोगों के दिमाग में ही बात आती है सऊदी अरब, मुझे पता था सऊदी अरब, सिंगापुर, ये सब बातें आती है, इसलिए मैंने जानबूझकर ऑप्शन भी ऐसे बना रखे। याद रखेगा वह देश है दोस्तों यूएई, सऊदी अरब नहीं है, सऊदी अरब नहीं है, यूएई देश है दोस्तों, जहां पर साढ़े चार दिन ही एक सप्ताह में काम करना है। पता है जनरली तो हम लोग सोचते हैं देखिए संडे को छुट्टी तो रहता ही रहता है, ठीक है, संडे के साथ साथ दोस्तों याद रखिएगा यहाँ सैटरडे की भी छुट्टी रहती थी, ठीक है। अब सैटरडे के अलावा दोस्तों यहाँ फ्राइडे को भी हाफ टाइम ही जाना है, ठीक है, हाफ टाइम ही जाना है, मतलब कि ढाई दिन की छुट्टी। क्या गजब की बात है, साढ़े चार दिन काम करना है, ढाई दिन आपको ऐश करना है, ठीक है। तो याद रखिएगा लिख क्या रहा है इसके बारे में खास बातें। अच्छा मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ जो टाइमिंग है ना, वर्किंग टाइम है, वो शुरू हो जाता है सुबह के साढ़े सात बजे। सुबह के साढ़े सात बजे से लेकर साढ़े तीन बजे तक का यहाँ वर्किंग टाइम चलता है। याद रखेगा सुबह हमारे यहाँ का सुबह साढ़े सात बजे, ठीक है, वर्किंग टाइम ये साढ़े सात से साढ़े तीन बजे तक चलता है, लेकिन शुक्रवार को हाफ डे लग जाएगा, इसलिए साढ़े बारह बजे ही छुट्टी हो जाएगी, ठीक है। तो ये सारी बातें आप याद रखेगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि यूएई की राजधानी कहां पर है तो क्या बताएंगे? अबू धाबी। जी हां दोस्तों, अबू धाबी इसकी राजधानी है। और संयुक्त अरब अमीरात की मुद्रा क्या है तो याद रखेगा दिरहम, ठीक है, वहां की मुद्रा का नाम है दिरहम, ठीक है। वहां के राष्ट्रपति कौन है दोस्तों? तो खलीफा बिन जायद अल नहयान वहां के क्या है, राष्ट्रपति हैं, यह भी आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है।
ये आपके लिए इंपॉर्टेंट सवाल हैं, इसको आप समझिएगा। और आगे दोस्तों हम बात करते हैं दुनिया में प्रथम या भारत में प्रथम। क्यों ये वाली सीरीज तो सर क्या गजब की, Study91 जो देता है ना कोई नहीं देता। क्यों इंपॉर्टेंट है दोस्तों? दोस्तों जैसे मैंने कहा कि पहली बार ऐसा किसी देश ने बनाया कि आपको केवल साढ़े चार दिन काम करना है, तो ऐसे दुनिया में बहुत सारे कारनामे होते हैं भाई जो दुनिया में पहली बार या भारत में पहली बार होते हैं, ठीक है। क्या आप उन बातों को जानते हैं, नहीं जानते हैं? तो आइए आपको पीछे के कुछ क्वेश्चन बताता हूं जो हम लोगों ने पढ़ा है हाल फिलहाल में। पहला तो ये हो गया। देखिए दूसरा लिख रहा है कौन सी भारत की पहली एयरलाइन है जिसने ईएसजी रिपोर्ट लॉन्च किया। जी हां दोस्तों, ईएसजी रिपोर्ट लॉन्च करने वाला पहली एयरलाइन है इंडिगो। कौन सी है? इंडिगो। छोटा सवाल है, ठीक है। कह रहा है किस देश ने नवंबर 2021 में दुनिया के पहले गैर लाभकारी शहर की स्थापना किया था? यह भी चर्चा में आया था और यह शहर की स्थापना करने वाला देश का नाम है सऊदी अरब। क्या नाम है? सऊदी अरब, ठीक है, याद रखिएगा सऊदी अरब। सऊदी अरब की राजधानी कहां पर? रियाद यहां की राजधानी है, ठीक है। करा रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड के मुकेश अंबानी को पीछे छोड़कर एशिया का सबसे अमीर शख्स कौन बन गया है? तो सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं गौतम अडानी, उसे भी याद रखेगा। तेलंगाना के किस गांव को दुनिया का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव के रूप में चुना गया? तो याद रखेगा तेलंगाना के उस गांव का नाम है पोचमपल्ली। क्या नाम है? पोचमपल्ली गांव है, ठीक है। करा किस देश ने दुनिया का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह गुआंगमू लॉन्च किया? यह देश है चीन, जिसने यह पहला उपग्रह सैटेलाइट लॉन्च किया। हाल ही में किस देश में पहला बांस से बना क्रिकेट का बैट और स्टंप ये किस राज्य ने विकसित किया और बड़े पैमाने पर दोस्तों इसका उत्पादन किया जाने का प्लान हो रहा है? यह राज्य है भारत का त्रिपुरा राज्य। यहाँ दोस्तों त्रिपुरा की राजधानी है अगरतला, ठीक है। हाल ही में भारत का सबसे बड़ा सुगंधित उद्यान का उद्घाटन कहां पे किया गया? तो सुगंधित उद्यान का उद्घाटन किया गया दोस्तों उत्तराखंड में। इसी तरह हाल ही में फर्नरी आ, आ, का उद्घाटन, ओपन एयर फर्नरी का उद्घाटन कहां पे किया गया? वो भी उत्तराखंड है। जीवाश्म पार्क का उद्घाटन वो भी उत्तराखंड है, ठीक है, सब उत्तराखंड से संबंधित है। हाल ही में भारत का सबसे बड़ा हरित हाइड्रोजन संयंत्र ये कहां स्थापित किया जा रहा है दोस्तों? यह गेल कंपनी के द्वारा बनाया जा रहा है और मथुरा में बन रहा था, तो आपने पढ़ा था। हाल ही में भारत के पहले radio over internet protocol system का उद्घाटन कहां पे किया गया? यह उद्घाटन दोस्तों कलकत्ता में किया गया, कोलकाता, ठीक है। हाल ही में प्रत्येक घर के लिए ओडीएफ और बिजली हासिल करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया? वह राज्य है गोवा राज्य, ठीक है। कह रहा है कि भारत की पहली राज्य वन्य जीव, जी हां दोस्तों राज्य, देखिए थोड़ा सा मीटा हुआ है, राज्य वन्यजीव परीक्षण विश्लेषण प्रयोगशाला का उद्घाटन क्या कहां पे किया गया दोस्तों? महाराष्ट्र ने किया है, नागपुर में। कहां किया है? महाराष्ट्र सरकार के द्वारा नागपुर में किया गया, ठीक है। तो यह भी प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं, ठीक है।
लिख रहा है कि वैश्विक स्वास्थ्य सुरक्षा सूचकांक 2021 में भारत किस स्थान पे, किसमें दोस्तों? वैश्विक स्वास्थ्य सुरक्षा सूचकांक। बहुत अच्छा सवाल है दोस्तों, इसमें भारत की रैंकिंग क्या है सिर्फ आपको इतना बताना, ठीक है। सबसे पहले छप्पनवां स्थान, तो मैं बता दूं आपको छप्पनवां स्थान दोस्तों अभी भारत ने पाया। अभी एक जारी किया गया था वर्ल्ड टैलेंटेड रैंकिंग, कौन सा? वर्ल्ड टैलेंटेड रैंकिंग दोस्तों जारी किया गया था। उस रैंकिंग में दोस्तों भारत का कौन सा स्थान आया है? छप्पनवां। टैलेंटेड होने के मामले में भारत छप्पनवें स्थान पे है, ठीक है। और वैश्विक स्वास्थ्य सुरक्षा सूचकांक जो है दोस्तों उसमें भारत का छाछठवां स्थान है, ठीक है। याद रखेगा स्वास्थ्य सुरक्षा सूचकांक जो आया है उसमें भारत का स्थान कितना है दोस्तों? तो उसमें छाछठवां स्थान है, मतलब कि यहां पर ऑप्शन नंबर दो जो है आपका सही हो जाएगा। बयासीवां स्थान दोस्तों ये रिश्वत जो, जोखिम में, ठीक है, रिश्वतखोरी जोखिम सूचकांक आया था, रिश्वत खोरी जोखिम सूचकांक ये जो आया था दोस्तों, इसमें दोस्तों भारत का बयासीवां स्थान है। और 101वां स्थान दोस्तों ये अभी दोस्तों भूख भूख सूचकांक आया था, हंगर इंडेक्स सूचकांक आया था दोस्तों, याद रखेगा, उसमें भारत का 101वां स्थान है, ठीक है, इसको भी याद रखेगा। इसी के साथ साथ दोस्तों याद रखेगा तिरपनवां स्थान भारत का है लोकतंत्र सूचकांक में, उसको भी याद रखेगा लोकतंत्र सूचकांक, ठीक है, उसको भी याद रखेगा लोकतंत्र सूचकांक में तिरपनवां स्थान है। और याद रखेगा भ्रष्टाचार सूचकांक जो आया था, भ्रष्टा भ्रष्टाचार सूचकांक जो आया दोस्तों उसमें भारत का है छियासीवां स्थान। कौन सा है? छियासीवां स्थान है, ठीक है। ये सभी पॉइंट आपके लिए क्या है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखिएगा। यहां पर फिलहाल तो ऑप्शन नंबर दो जो है ये आपका सही जवाब हो जाएगा, याद रखेंगे। यही सभी सवाल दोस्तों आपसे परीक्षा में पूछा जाता है, ठीक है। मैंने यहाँ पर जानबूझकर ऐसे ऑप्शन बनाए हैं कि उन ऑप्शन के साथ मैं आपको और भी ज़्यादा विस्तार से चीज़ों को बता सकूं बता सकूं। फिलहाल याद रखिएगा ये स्वास्थ्य सुरक्षा सूचकांक था जिसमें एक सौ पंचानवे देशों की लिस्ट में दोस्तों भारत का स्थान छाछठवां था। पहला स्थान किस देश का था दोस्तों? तो याद रखिएगा पहला स्थान यहाँ संयुक्त राज्य अमेरिका का है, ठीक है, याद रखिएगा। और दूसरे नंबर पे आपका ऑस्ट्रेलिया है और तीसरे नंबर पे दोस्तों फिनलैंड है। क्या क्या दोस्तों याद रखिएगा, पहले पे यूएसए यानी अमेरिका है, दूसरे पे आपका ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया है और तीसरे नंबर पे दोस्तों याद रखिएगा फिनलैंड है। क्या है? फिनलैंड। फिनलैंड की राजधानी कहाँ है दोस्तों? हेलसिंकी है। क्या है? फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी है, उसको भी याद रखिएगा। ये तीनों का स्थान होगा, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सूचकांकों से संबंधित कुछ अच्छे सवालों के बारे में पढ़ लेते हैं, जो सूचकांक जो रैंकिंग हाल फिलहाल में जारी किए गए, ताकि एक बढ़िया आपका रिवीजन हो जाए, ठीक है। तो पहला तो ये हो गया आपका छाछठवां स्थान। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग हुई थी दोस्तों, जिसमें शीर्ष स्थान किसने हासिल किया था? तो नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर का टॉप पे स्थान था, पहला स्थान था, ठीक है। हाल ही में जारी एडलगिव हरुण इंडिया परोपकार इंडेक्स में दोस्तों पहला स्थान किसका था? अजीज प्रेमजी का यहाँ पहला स्थान था। और दान देने के मामले में सर्वाधिक दान किसने दिया? तो याद रखेगा उस मामले में भारत का स्थान जो है दोस्तों चौदहवां स्थान है, जबकि इंडोनेशिया याद रखेगा दानशीलता में पहले स्थान पर है, ठीक है। कर हाल ही में कितने भारतीय संस्थानों ने टाइम्स हायर एजुकेशन में विश्व प्रतिष्ठा रैंकिंग में जगह बनाई? तो सिर्फ और सिर्फ चार ऐसे विश्वविद्यालय हैं जिन्होंने इसमें जगह बनाई है टाइम्स सूचकांक में, ठीक है। हाल ही में किस राज्य को ऊर्जा दक्षता सूचकांक में सबसे ऊपर रखा गया है? तो ऊर्जा दक्षता सूचकांक में टॉप पर कौन सा राज्य है? कर्नाटक राज्य। कौन सा है? कर्नाटक राज्य, ठीक है। हाल ही में पब्लिक अफेयर इंडेक्स जारी किया गया था दोस्तों, और उसके प्रदर्शन में, ठीक है, किस राज्य का पहला स्थान है? तो एसडीजी रैंकिंग में और पब्लिक अफेयर्स, इन दोनों में केरल राज्य का दोस्तों पहला स्थान है, ठीक है। हाल ही में जारी global climate tech investment trade report में भारत का कौन सा स्थान है? यह भी रैंकिंग है दोस्तों, और इसमें भारत का स्थान है नौवां। कौन सा स्थान है? नौवां स्थान है, ठीक है। हाल ही में जारी फीफा रैंकिंग जो जारी की गई दोस्तों, उसमें भारत आ गया है एक सौ छठवें स्थान पे, ठीक है। वर्ल्ड वाइड जो भारत का स्थान है फीफा में वो एक सौ छठवां स्थान है। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक जारी किया गया था, उसमें भारत का एक सौ इक्कीसवां स्थान है, जबकि भूख सूचकांक में भारत का एक सौ एकवां स्थान है। फोर्ब्स द्वारा प्रकाशित विश्व की सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता 2021 के समग्र रैंकिंग में किस कंपनी का पहला स्थान है? अगर समग्र रैंकिंग पूछेगा तब बताइएगा सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक का पहला स्थान है, नहीं तो रिलायंस जियो आ जाएगा, ठीक है। अगर समग्र वर्ड लिखा तब जाके सैमसंग करिएगा, अन्यथा मत कीजिएगा, ठीक है। बात आ गई समझ में? यह आप आज के लिए इंपॉर्टेंट सवाल है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सवालों का सिलसिला आगे देखते हैं। लिख रहा दोस्तों अगला सवाल, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार कुल पंजीकृत ईवीएस में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर है? ठीक है, ईवीएस के पंजीकरण में दोस्तों, ईवीएस जानते हैं ये इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बात कर रहा है दोस्तों। ईवीएस के पंजीकरण में कौन सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल कहां पे पंजीकृत किए गए? तो मैं बताना चाहूंगा दोस्तों, सबसे ज्यादा जो पंजीकृत है दोस्तों ये आपके उत्तर प्रदेश में, ठीक है। दूसरे नंबर पर याद रखें दोस्तों, यहीं लिख दूं सीधे सीधे है, यहां उत्तर प्रदेश दोस्तों टॉप पर है, ध्यान दीजिएगा, उत्तर प्रदेश का यहां है पहला स्थान, ठीक है। नई दिल्ली का याद रखेगा दोस्तों दूसरा स्थान, कर्नाटक यहां तीसरे स्थान पे है और बिहार आपका चौथे स्थान पे। आप कहेंगे दोस्तों महाराष्ट्र वगैरह कहां चले गए? तो याद रखिए दोस्तों महाराष्ट्र का जो स्थान है वो आपका बिहार से नीचे है, ये है दोस्तों आपका पांचवें स्थान पे। जबकि हाल ही में दोस्तों महाराष्ट्र पहला ऐसा राज्य था जिसने ईवी पॉलिसी भी लॉन्च किया था, ठीक है। ईवी पॉलिसी लॉन्च करने वाला यह पहला, पहला राज्य था, ठीक है, पहला राज्य था, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों हम लोगों ने पढ़ा था हिमाचल प्रदेश में क्या काजा गांव का नाम पड़ा था, काजा गांव, जहां पर सबसे ऊंचा जो है ईवी चार्जिंग स्टेशन स्थापित किया गया था, ईवी ईवी चार्जिंग चार्जिंग स्टेशन दोस्तों स्थापित किया गया था, ये भी आप याद रखिएगा, ठीक है। तो ये सब अच्छे अच्छे सवाल हैं, जरा इस पर ध्यान दीजिएगा। फिलहाल तो आज के सवाल का सही उत्तर क्या है, उत्तर प्रदेश जो है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर एक दोस्तों आप सही कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी की बातें यहाँ पर दी गई हैं, देखिए काम की बातें मैं बता देता हूँ। इस PDF को Download कीजिए और इत्मीनान से इन बातों को पढ़िए। Study91 पे आ जाइए, एप्लीकेशन पे, वहां से भी आप विस्तार से इस ब्लॉग को पढ़ सकते हैं। मैं ब्लॉग पे ज्यादा समय इसलिए नहीं देता, जैसे काम की बातें पहले पांच परसेंट लगता था, अब इस पे बारह परसेंट दोस्तों जो जीएसटी वो लगने जा रहा है, ये आपके लिए काम की बातें हैं। कौन सा राज्य यूपी का पहला स्थान है, यूपी के बाद दोस्तों दिल्ली का दूसरा स्थान है, कर्नाटक का तीसरा, बिहार का चौथा, महाराष्ट्र का पांचवां स्थान है, ठीक है। यूपी के अंदर दोस्तों कुल पंजीकृत कितने हैं, तो सत्ता आठ लाख सत्तर हजार एक सौ इकतालीस वाहन जो दोस्तों ये अभी तक पंजीकृत हो चुके हैं, ठीक है, टोटल पंजीकृत हो चुके हैं, जिसमें से दो लाख पचपन हजार सात सौ के करीब वो आपके कहां पर है, केवल और केवल उत्तर प्रदेश में, ठीक है। तो इस तरह पे आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आ जाइए सूचकांकों से संबंधित कुछ बातें फिर से कर लेते हैं। यहां पर दोस्तों इस रिपोर्ट के अनुसार कुल पंजीकृत ईवीएस में कौन सा राज्य टॉप पर है, तो हमने बता दिया कि उत्तर प्रदेश पहले नंबर पे है, याद रखेगा। नई दिल्ली दूसरे नंबर पे है, कर्नाटक तीसरे पे, बिहार चौथे पे, महाराष्ट्र पांचवें पे, ठीक है। वैश्विक स्वास्थ्य सुरक्षा सूचकांक आया था, इसमें भारत आया दोस्तों छाछठवें नंबर पे, ठीक है। टैलेंटेड वाले में छप्पन पे है, इसमें छाछठ है, ठीक है, याद रखेगा। क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग जारी किया गया दोस्तों, पूरी दुनिया में सबसे बेहतरीन विश्वविद्यालय का दर्जा यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर को दिया गया। किसे दिया गया? University of Singapore. हाल ही में जारी दोस्तों एडलगिल हरुन इंडिया रिपोर्ट में परोपकार की सूची में कौन नंबर वन पर आए हैं पूरे एशिया में, तो याद रखेगा अडानी साहब हैं, सॉरी प्रेम जी हैं, अजीज प्रेम जी हैं, अडानी नहीं, ठीक है। अडानी दोस्तों अभी मुकेश अंबानी को पछाड़ करके एशिया में सबसे जो है अमीर व्यक्ति बने हैं, वो भी ध्यान दीजिएगा। यहाँ अजीज प्रेम जी हैं, किस मामले में दोस्तों? डोनेट करने के मामले में। कितने भारतीय संस्थानों को टाइम्स हायर एजुकेशन ने विश्व प्रतिष्ठा सूची में शामिल किया है, तो केवल चार ऐसे विद्यालय हैं, ठीक है। हाल ही में किस राज्य को ऊर्जा दक्षता सूचकांक में टॉप पर रखा गया है, तो ऊर्जा दक्षता सूचकांक में टॉप पर कौन सा है? कर्नाटक राज्य है, वो भी याद रखेगा, ठीक है। पब्लिक अफेयर्स में केरल है और global climate tech investment trade report आया दोस्तों, जिसमें भारत का नौवां स्थान है। मेरे साथ बोलिए, जितना ज्यादा आप बोलेंगे उतना ज्यादा आपको याद रहेगा, ठीक है। नहीं बोलेंगे तो बाकी आपकी मर्जी के ऊपर है, करंट अफेयर ऐसे पढ़ते चलेंगे और भूलते जाएगा, ठीक है। मेरी क्लास में रिवीजन भी आपका अच्छा हो जाएगा, ठीक है। तो आप स्टार्ट हो जाइए वीडियो देखना और देखिए सब कुछ आपको पढ़ाएगा दोस्तों। Daily Current Affairs के साथ साथ यहाँ monthly current affair और topic wise current affair भी दिया जाता है। आप आइए सिर्फ Study91 के प्लेलिस्ट में, वहां आपको वीडियोज मिल जाएंगे। हाल ही में जारी फीफा रैंकिंग जो जारी हुआ, इसमें भारत का रैंक है एक सौ छठा। कौन सा है? एक सौ छठा।
आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक आया था उसमें 121वां स्थान है, जबकि भूख सूचकांक में भारत का 101वां स्थान है, ठीक है। सब बातें याद रखिए, कुछ भी बाहर से नहीं है, जो कुछ आना है, देखिए आप भी पढ़े लिखे हैं, जो कुछ आना दोस्तों इन्हीं करंट अफेयर से आना है। और अगर करंट अफेयर को इस तरीके से पढ़ा जाए तो ध्यान दीजिए इससे बाहर कुछ जाने वाला नहीं है, ठीक है, इससे बाहर कुछ जाने वाला नहीं है। चलो आ जाओ अगले सवाल पर आते हैं दोस्तों। यहां पर सिर्फ आपको सुमेलित करना है और बताना दोस्तों कौन सा दिवस कब मनाया जाता है। इसमें जो सबसे आसान है वो है मानवाधिकार दिवस। आप सभी जानते हैं मानवाधिकार दिवस के दिन ही भारत में नोबेल प्राइज को वितरित किया जाता है। जी हां दोस्तों, और यह मनाया जाता है दोस्तों हर साल 10 दिसंबर को, ठीक है, हर साल 10 दिसंबर को यह मनाया जाता है, ठीक है, तो याद रखिए दोस्तों, ठीक है। अच्छा, ये आ, दूसरा है दोस्तों सशस्त्र सेना झंडा दिवस, ये हर साल मनाया जाता है 7 तारीख को। अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवी दिवस ये मनाया जाता है 5 तारीख को। ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है 14 तारीख को। मिलान कराइए दोस्तों, बनेगा बी सी डी और ए, बी सी डी ए दोस्तों आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। ये दिसंबर महीने के सबसे महत्वपूर्ण कुछ दिवस हैं और आपसे दिवस को लेकर भी के भी बहुत सारे सवाल बनते हैं, ठीक है, तो इसको याद रखेगा। अभी बीते समय 14 दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया गया, तो याद रखेगा यह मनाया गया राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस, ठीक है, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया गया 14 दिसंबर को, तो याद रखेगा, ठीक है। इसको कब से मनाया जा रहा है दोस्तों, तो 1991 से दोस्तों इसको लगातार मनाया जा रहा है, जागरूकता बढ़ाने के लिए कि कैसे हरित हाइड्रोजन को लेकर जागरूकता बढ़े, इसके लिए मनाया जा रहा है। कुछ दोस्तों और भी दिवस है, जैसे विश्व एड्स दिवस ये 1 तारीख को मनाया जाता है, नौसेना दिवस ये 4 तारीख को मनाया जाता है, नागरिक सुरक्षा दिवस ये 6 तारीख को मनाया जाता है, भीमराव अंबेडकर जी की पुण्यतिथि जो है दोस्तों वो भी आपका 6 तारीख को मनाया जाता है। इनका जन्म दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों, याद रखिएगा, अगर जन-, जन्मदिन की बात करें तो इनका जन्मदिन मनाया जाता है 14 अप्रैल को, ठीक है, 14 अप्रैल को, ठीक है। और इनकी पुण्यतिथि कब मनाई जाती है, 6 दिसंबर को, ठीक है। झंडा दिवस सशस्त्र बलों के द्वारा मनाया जाता है 7 तारीख को, 7 दिसंबर को। अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस जो है 10 तारीख को, और लास्ट में राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस ये मनाया जाता है 14 तारीख को। ये दिसंबर के कुछ महत्वपूर्ण दिवस हैं, तो लगे हाथ इनको भी याद रखिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर। करा हाल ही में किसने सीमा पार लेन देन के लिए कानूनी इकाई पहचानकर्ता एक नया दोस्तों एल ई आई अनिवार्य कर दिया। एक नंबर है दोस्तों 20 अंकों का यह नंबर है, ध्यान दीजिएगा क्या है, 20 अंक का यह नंबर है। जैसे दोस्तों आप जानते हैं जो आपके बैंक अकाउंट होते हैं, जो आपके बैंक अकाउंट होते हैं ये जनरली क्या होते हैं दोस्तों, 16 अंक के होते हैं, ठीक है। जो आपका पिन कोड होता है दोस्तों, जो आपका पिन कोड होता है ये कितने का होता है, याद रखेगा, ये जैसे मान लीजिए एक पिन कोड मैंने लिखा, ठीक है, ऐसे ये जनरली क्या होते हैं दोस्तों, 6 अंक के होते हैं। कितने होते हैं, 6 अंक के होते हैं। उसी प्रकार से याद रखेगा यहां पर 20 अंक का एक लीगल आइडेंटी, आइडेंटिटी आइडेंटिफायर दोस्तों लाया गया है, एल ई आई को लाया गया और किसके द्वारा लाया गया? तो याद रखेगा इस तरह के काम करता है आरबीआई। यहां वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ और जो एफएटीएफ का कोई लेना देना नहीं। एफएटीएफ का फुल फॉर्म होता है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, ठीक है, ये भी याद रखेगा। तो यहां पर फिलहाल तो आरबीआई आपका उत्तर हो जाएगा, ये आपके लिए बड़ा अच्छा सवाल है। चलिए आइए देखते हैं दोस्तों, लिख रहा है आरबीआई ने अगले साल एक अक्टूबर से अगले साल एक अक्टूबर से पचास करोड़ रुपए और उससे अधिक के पूंजी या चालू खाता के लेन देन के लिए दोस्तों सीमा पार लेन देन, देश के अंदर नहीं दोस्तों, लेन देन अगर सीमा के पार होता है, भारत के सीमा के बाहर अगर लेन देन होता है तो उसके लिए दोस्तों यह लीगल आइडेंटी आइडेंटिफायर जो है जरूरी कर दिया, अनिवार्य कर दिया गया है। यह दोस्तों एक बीस अंक की एक संख्या है जिसका उपयोग वित्तीय डेटा सिस्टम की गुणवत्ता और सटीकता के सुधार के लिए किया जाएगा, ठीक है, ताकि देश के अंदर से किसी भी तरह की जो है गलत गतिविधियों को न आगे बढ़ाया जा सके, इसके लिए यह बनाया जा रहा है, ठीक है, तो इसको भी याद रखेगा। आगे देखिए बैंकिंग से संबंधित कुछ अच्छे सवाल हैं। पहला सवाल तो यही है कि किसने लागू किया इस एल ई आई को, तो याद रखेगा दोस्तों इसे लागू किया है किसके द्वारा? आरबीआई के द्वारा लागू किया गया। हाल ही में किस बैंक को केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा स्थापित दो डीजी धन पुरस्कार दिया गया? तो यह पुरस्कार दोस्तों कर्नाटक ग्रामीण बैंक को दिया गया। किसे? कर्नाटक ग्रामीण बैंक को। करा पेमेंट पेटीएम पेमेंट बैंक को दोस्तों अनुसूचित बैंक में शामिल कर दिया गया। अभी आरबीआई की गाइडलाइन आई, मतलब आरबीआई के द्वारा यह बताया गया, ठीक है। तो अब पेटीएम भी दोस्तों अनुसूचित बैंक बन चुका है, इसको भी ध्यान दीजिएगा। किस बैंक, अभी हाल ही में पेटीएम पर दोस्तों एक करोड़ का जुर्माना भी लगा था, पेटीएम पर और एसबीआई पर एक करोड़ का जुर्माना, एक्सिस बैंक पर पांच करोड़ का जुर्माना लगा था, ठीक है, और स्टैंडर्ड चार्टर बैंक पर वन पॉइंट नाइन फोर करोड़ का जुर्माना लगा था। कह रहा किस बैंक ने हाल ही में भारत का पहला stand alone metal debit card दोस्तों लॉन्च किया? यह मेटल डेबिट कार्ड लॉन्च किया गया आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के द्वारा। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का ब्रांड एम्बेसडर कौन है भाई? तो याद रखेगा अमिताभ बच्चन इसके क्या हैं, ब्रांड एम्बेसडर हैं, इसे भी ध्यान दीजिएगा। कह रहा निजी क्षेत्र के ऋणदाता किस बैंक ने, किस बैंक ने महिलाओं के लिए एक सुविधा संपन्न बचत बैंक जिसका नाम है मित्र प्लस एक योजना दोस्तों लॉन्च किया है। यह लाया गया दोस्तों फेडरल बैंक के द्वारा। किसके द्वारा? फेडरल बैंक के द्वारा लाया गया, तो ये भी आप ध्यान दीजिएगा। देखिए करंट अफेयर को ना थोड़ा गंभीर होकर पढ़ा करिए, बहुत ज्यादा हंसी मजाक का बात नहीं है यहाँ पे, ठीक है। थोड़ा गंभीरता के साथ पढ़ेंगे तो चीजें याद रहेंगी, और खास करके जब मैं आपको ये वाला पेज पढ़ाता हूं ना तो आप और ज्यादा गंभीर हो जाइए। क्यों? यहां पर दोस्तों अगले एक ही मिनट में हम लोग दस क्वेश्चन रिवाइज कर रहे हैं। ये जितना ज्यादा आपका रिवीजन होगा उतना ज्यादा करंट अफेयर आपका याद होगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए, लिख रहा भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में किस राज्य के मलकापुर अर्बन कोऑपरेटिव बैंक को दोस्तों क्या कर दिया है, मतलब उसके लाइसेंस को कैंसिल कर दिया गया। महाराष्ट्र का बैंक था मलकापुर, ठीक है, उसको भी याद रखेगा। हाल ही में किस बैंक को केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा दो डीजी धन पुरस्कार दिया गया? पहले भी पढ़ चुके, कर्नाटक ग्रामीण बैंक है। नवंबर 2021 में मोबीक्विक ने मोबीक्विक रुपे कार्ड लॉन्च करने के लिए किस बैंक के साथ दोस्तों समझौता किया? तो मोबीक्विक का समझौता हुआ एक्सिस बैंक के साथ, वही जिसपे पांच करोड़ का जुर्माना भी आरबीआई ने लगाया था, ठीक है, तो इसको भी ध्यान दीजिएगा, यह भी आपके लिए अच्छा सवाल है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, Study91 आपके लिए लाया है दोस्तों सुपर टेट का कोर्स, बहुत ही शानदार कोर्स चल रहा है दोस्तों। यूपी टेट का कोर्स चल रहा है। नेट जेआरएफ में फर्स्ट पेपर आपको सभी लोगों को देना पड़ता है, जो लोग भी नेट जेआरएफ की तैयारी करते हैं तो नेट जेआरएफ फर्स्ट पेपर की भी क्लास है और हिंदी इंडिविजुअल का तो कुछ पूछना ही नहीं दोस्तों। तो आ जाइए इसे ज्वाइन करिए। इसके अलावा दोस्तों हमारे पास मैथ इंडिविजुअल भी है, यूपी पुलिस आपके सामने चल रहा है, रेलवे की दो वैकेंसी आपके सामने आ चुकी है, ठीक है, सीबीटी टू और ग्रुप डी, उसकी भी तैयारी कर सकते हैं। और साथ ही साथ लेखपाल की जो लोग तैयारी कर रहे हैं वो भी आ जाएं। हमारी टीम दोस्तों बड़े शिद्दत के साथ, बड़े लगन के साथ आपको चीजें प्रोवाइड कर रही हैं, तो आप आएं इसे ज्वाइन करें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। लिख रहा हाल ही में doctor Ida S Scudder oration award, जी हां दोस्तों doctor Ida S Scudder oration award से अभी किसे सम्मानित किया गया? जी हां दोस्तों, लिख रहा दोस्तों किसे, मुकेश अंबानी को, अजीज प्रेमजी को, शिव नादार, शिव नादर को, या फिर किसे, आधार पूनावाला को। तो मैं बताना चाहूंगा दोस्तों अभी जिन्होंने हाल ही में मतलब सबसे ज्यादा परोपकारी व्यक्ति जिसे कहा गया, ठीक है, याद रखेगा, उन्हें दोस्तों इस Ida S Scudder oration award के लिए सम्मानित किया गया, क्योंकि उनके द्वारा बहुत सारे विद्यालयों को फंडिंग किया जाता है, बहुत बड़ी बात है, ठीक है। पैसा तो बहुत लोग कमा रहे हैं, लेकिन कितने लोग अपने पैसे का सदुपयोग कर रहे हैं, ये हमें शायद सीखना चाहिए अजीज प्रेम जी से। जी हाँ दोस्तों, विप्रो के संस्थापक हैं अजीज प्रेम जी। कौन है? विप्रो कंपनी का नाम सुना है ना, तो याद रखेगा ये विप्रो के संस्थापक हैं और इन्हीं इन्हीं को दोस्तों ये अवार्ड दिया गया, ठीक है, इसको भी याद रखेगा। इसके पहले भी दोस्तों हमारे पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को भी दोस्तों इस तरह का अवार्ड मिल चुका है, यह भी आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। आइए, कुछ लोगों को दोस्तों अवार्ड मिला है तो अवार्ड से संबंधित कुछ और सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूं, एक बार रिवाइज कर लीजिए, क्योंकि पिछले 10, 15, 20, 25 दिनों में ये सवाल हमारे सामने आए हैं और आपको तो पता है, पता है कि आपकी परीक्षा में अवार्ड से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं या नहीं, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। तो आइए देखते हैं दोस्तों, पहला तो ये हो गया। दूसरा दोस्तों, अभी आपको मैंने कल ही पढ़ाया कि सत्तरवीं मिस यूनिवर्स का खिताब दोस्तों किसने जीता? भारत में 21 साल बाद किसी ने अवार्ड लाया है। सन 2000 में लारा दत्ता ने लाया था, उसके पहले उन्नीस सौ चौरानवे में सुस्मिता सेन ने लाया था। अब जाकर के 2021 में दोस्तों क्या नाम है, हरनाज संधू। जी हां, चंडीगढ़ से हैं हरनाज संधू, इन्होंने इस साल का सत्तरवां मिस यूनिवर्स का खिताब जीता, ठीक है। इसके पहले मिस यूनिवर्स कौन थी तो आप सभी जानते हैं, इसके पहले एंड्रिया मेजा थी, एंड्रिया मेजा, ठीक है, उसको भी याद रखेगा। हाल ही में किस भारतीय गणितज्ञ को रामानुजम पुरस्कार दिया गया? इनका नाम है नीना गुप्ता, ठीक है, अभिनेत्री नहीं है, ये गणितज्ञ है नीना गुप्ता, जिन्हें रामानुजम पुरस्कार दिया गया। कह रहा किस आईआईटी संस्थान के वैज्ञानिक रूपेश गोयल ने यंग जियो जियो स्पेशल साइंटिस्ट पुरस्कार जीता? ये भाई आईआईटी कानपुर के प्रोडक्ट हैं। क्या नाम है दोस्तों? रूपेश गोयल, ठीक है। कह रहा राष्ट्रमंडल खेलों में दोस्तों भारतोलन चैंपियनशिप में महिलाओं के दोस्तों उनचास किलोग्राम वर्ग में दोस्तों याद रखेगा सिल्वर मेडल जीता है किसने? झीली डाला बेहड़ा ने, झीली डाला बेहड़ा ने यह अवार्ड जीता है। अमेरिका की किस यूनिवर्सिटी में पढ़ाने वाली भारतीय अमेरिकी गणितज्ञ निखिल श्रीवास्तव को पढ़ाने वाले भारतीय अमेरिकी गणितज्ञ निखिल श्रीवास्तव को एमएस सिप्रियन फोएस अवार्ड दिया गया, ठीक है। यह कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी में दोस्तों पढ़ाते थे, जिन्हें सम्मानित किया गया। बीडब्ल्यूएफ वर्ल्ड टूर 2021 का खिताब किस महिला ने अपने नाम कर लिया? याद रखेगा, इनका नाम है श्रेयांग। क्या नाम है? श्रेयांग, ठीक है। भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में दोस्तों याद रखेगा अर्जेंटीना ने जर्मनी को पछाड़ करके खिताब अपने नाम कर लिया। याद रखेगा किस देश ने जीता, जीत हासिल किया? तो अर्जेंटीना ने। जूनियर वाला जो है हॉकी अब वर्ल्ड कप हो रहा था, ठीक है। करा विश्व एथलेटिक्स ने किस एथलीट को क्या लिखा है दोस्तों, वुमेन ऑफ द ईयर के अवार्ड से सम्मानित किया है? तो women of the year year award किस एथलेटिक्स को दिया गया? अंजू बॉबी जॉर्ज को। किसे? अंबू बॉबी, अंजू बॉबी जॉर्ज को दिया गया। यह भी आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो देखिए इस तरह से अगर आप रिवीजन करते चलेंगे ना, मैं श्योरिटी के साथ कह सकता हूं कि करंट अफेयर ना आपके जबान पे आ जाएगा, आपको याद होने लगेगा, ठीक है। बस खाली आप लगे रहिए हमारे साथ। आ जाइए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल लेते हैं। दोस्तों अगर आपने पेपर देखा होगा तो आपको यह भी पता होगा कि धीरे-धीरे अब आपके सवालों का पैटर्न बदल रहा है, कभी कूट के सवाल, कभी कथन कारक के सवाल। तो क्यों ना हम अपने सवालों में एक दो सवाल कथन कारक के भी रखा करें, ठीक है, ताकि तैयारी और अच्छी रहे। तो देखिए आपको बताना दोस्तों कौन सा कथन सत्य है, केवल इतना बताना। लिख रहा है यूएनजीए, यूएनजीए का मतलब क्या होता है? यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली। क्या होता है दोस्तों? यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली। क्या दोस्तों? जनरल असेंबली, ठीक है, जनरल असेंबली, ठीक है, याद रखिएगा यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, ठीक है, ने अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन को पर्यवेक्षक का दर्जा दिया। जी हां दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन ये वही है जिसे फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल के साथ हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी ने मिलकर के इसको गठित किया था। गुरुग्राम में दोस्तों इसका हेडक्वार्टर है। क्या दोस्तों इस अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय कहां पे है बताइए? इसका मुख्यालय आपको पता है, इसका मुख्यालय भारत में गुरुग्राम में। गुरुग्राम दोस्तों याद रखेगा गुड़गांव को कहा जाता है, ठीक है, इसको भी याद रखेगा। कह रहा है कि इसके निदेशक कौन है दोस्तों? अजय माथुर। क्या है कथन सत्य है? आपको सब बताना, ठीक है, सत्य है कि नहीं। अगला लिख रहा है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की स्थापना 30 नवंबर 2014 को किया गया था और नवंबर 2014 में आईएसए को भारत और फ्रांस के द्वारा संयुक्त रूप से लॉन्च किया गया था। क्या यह बात सत्य है? तो दोस्तों मैं बताना चाहूंगा, छोटी सी बात है, यहां पर दिया गया पहला कथन, दूसरा कथन सत्य है, लेकिन तीसरा और चौथा गलत है। क्यों? क्योंकि ये जो इसकी स्थापना हुआ था 2014 में हो ना होकर के दोस्तों इसकी स्थापना 2015 में हुआ था, ठीक है। तो यहां भी 2015 रहेगा और यहां भी दोस्तों 2015 रहेगा, इस वजह से गड़बड़। 14 में तो चुनाव हुआ था, मई 2014 में चुनाव हुआ था जब मोदी जी प्रधानमंत्री चुने गए, तो 14 में नहीं, इसकी स्थापना दोस्तों 15 में हुआ। छोटी सी बात अगर आपने स्किप किया तो काम गड़बड़ हो जाएगा, तो ध्यान दीजिएगा यहां पर क्या हो जाएगा, कथन एक और दो ये आपके सत्य हो जाएंगे, तीन और चार आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। तो पूरी बातें इसी में समाहित है, ठीक है। हेडक्वार्टर भी आपको बता दिया गया, ये सारी बातें याद रखेगा, ठीक है। चलिए आते हैं दोस्तों नियुक्ति से संबंधित कुछ अच्छे सवाल देखते हैं। भाई हाल फिलहाल में किसका अपॉइंटमेंट हुआ है, कहां हुआ है, कैसे हुआ है, वो सब सवाल भी हम लोग पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो पहला तो आपने पढ़ लिया, दूसरा लिख रहा है किस कंपनी के चेयरमैन और प्रबंध निदेशक संजीव मेहता को फिक्की का अगला अध्यक्ष नियुक्त किया जाएगा। फिक्की का अगला अध्यक्ष कौन बने दोस्तों, संजीव मेहता साहब बन रहे हैं और यह हिंदुस्तान यूनिलीवर के क्या है, अभी एमडी है, ठीक है, यह भी याद रखेगा। करा जर्मनी की संसद ने हाल ही में द्वितीय विश्व युद्ध के बाद ओलाफ स्कोच को कौन से चांसलर के तौर पे दोस्तों नियुक्त किया है, तो याद रखेगा अभी नॉर्वे देश के लिए, ठीक है, यह भी याद रखेगा। बीसीसीआई ने टी ट्वेंटी में कप्तानी के बाद किसे टीम इंडिया का वनडे फॉर्मेट का कप्तान बना दिया दोस्तों, तो विराट कोहली को हटा करके अब रोहित शर्मा नए कप्तान बन गए हैं, ठीक है, यह भी याद रखेगा। प्लस रवि शास्त्री जो कोच हुआ करते थे उनको हटा करके राहुल द्रविड़ साहब, जाग रहे सो गए, जाग रहे जागते रहिए, ठीक है, तो राहुल द्रविड़ जी को क्या बना दिया गया है, यहां पर कोच बना दिया गया, उसे भी आप याद रखेगा, ठीक है। करा किनारा कैपिटल ने दसवीं वर्षगांठ के अवसर पर किस खिलाड़ी को अपना आधिकारिक ब्रांड एम्बेसडर बनाया, रविंद्र जडेजा को, ठीक है, रविंद्र जडेजा को, ये भी याद रखेगा। करा ओयो होटल्स और होम्स ने हाल ही में किस बैंक के पूर्व अध्यक्ष रजनीश कुमार को रणनीतिक समूह का सलाहकार नियुक्त किया गया, तो याद रखेगा यह स्टेट बैंक के क्या थे, पूर्व सलाहकार रहे हैं, ठीक है, तो इसको भी आप याद रखेगा दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। हाल ही में नीति आयोग, जी हां दोस्तों नीति आयोग जिसकी स्थापना एक जनवरी 2015 में हुआ था, ठीक है, 1 जनवरी 2015, करा किस राज्य में 1000 अटल टिंकरिंग प्रयोगशालाएं स्थापित करने जा रहा है दोस्तों, ये कहां पे बनाने जा रहा है, 1000 अटल टिंकरिंग प्रयोगशाला, ये बहुत सारे प्राइवेट सरकारी स्कूलों और अन्य स्थानों पर स्थापित किए जाएंगे और ये बनाया जा रहा है दोस्तों जम्मू कश्मीर में, लद्दाख मत सोचिएगा, जम्मू कश्मीर में, ठीक है, याद रखिएगा। अभी हाल ही में दोस्तों एक इंडेक्स जारी किया गया था जिसमें केरल पहले स्थान पे था और एक और इंडेक्स जारी किया गया था जिसमें चंडीगढ़ था, ठीक है, तो याद रखेगा हाल ही में जारी पीजीआई इंडेक्स में दोस्तों याद रखेगा चंडीगढ़ टॉप पे था, ये भी ध्यान दीजिएगा। फिलहाल तो आपका जम्मू कश्मीर हो जाएगा आपका सही उत्तर, जहां पर 1000 टिकरिंग, अटल टिकरिंग प्रयोगशालाएं स्थापित की जा रही हैं, ठीक है, और ये वर्ष 2021-22 के अंत तक दोस्तों स्थापित भी कर लिया जाएगा, ये भी ध्यान दीजिएगा। ये अटल टिंकरिंग लैब या प्रयोगशाला है क्या, इसके बारे में दो लाइन सुन लेते हैं। करा अटल टिंकरिंग लैब जिसको एटीएल भी कहा जाता है शॉर्टकट में, करा भारत में केंद्र सरकार अटल इनोवेशन मिशन के तहत यह एक सब मिशन है, उसी के अंडर में यह काम करता है। यह एआईएम की प्रमुख पहल है जो पूरे भारत में हाई स्कूल के छात्रों के बीच एक अभिनव मानसिकता को जन्म देती है, इसीलिए इसको स्टार्ट किया जा रहा है, ठीक है। अगर हम बात करें नीति आयोग की तो इसकी स्थापना 1 जनवरी 2015 को हुआ था। नीति आयोग के अध्यक्ष याद रखेगा भारत के प्रधानमंत्री इसके पदेन अध्यक्ष कहे जाते हैं, इस प्रकार नरेंद्र मोदी इसके अध्यक्ष हैं। उपाध्यक्ष की बात करें दोस्तों तो याद रखेगा राजीव कुमार इसके उपाध्यक्ष हैं और अमिताभ कांत इसके सीईओ हैं, इसका मुख्यालय दिल्ली है, ठीक है।
इतनी बातें आप जो है गांठ बांध लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। करा योजनाओं से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न है, उसे भी ध्यान दीजिए। जैसे ये तो आपने अटल टिंकरिंग मिशन देख ही लिया, जम्मू कश्मीर में 1000 प्रयोगशाला बनाया जा रहा है। करा मध्य प्रदेश सरकार ने भोपाल और किस शहर में पुलिस कमिश्नरेट प्रणाली लागू कर दिया, ठीक है। तो याद रखेगा भोपाल और इंदौर, ये दो शहर अभी हाल ही में दोस्तों इंदौर को भारत का सबसे स्वच्छ शहर भी घोषित किया गया, ठीक है। याद रखेगा पूरे भारत का सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है, याद रखेगा इंदौर, पूरे भारत का, ठीक है। तो भारत के अंदर इंदौर, सॉरी मध्य प्रदेश के अंदर इंदौर और भोपाल, भोपाल तो राजधानी है, इन दोनों को क्या किया गया, कमिश्नरेट बना दिया गया। अभी हाल ही में दोस्तों नोएडा को बनाया गया था अपने उत्तर प्रदेश में। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाल ही में कब तक प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण योजना के को दोस्तों मंजूरी दिया है और सबको घर मिल जाएगा, मार्च 2024 से हो गया, ठीक है, बढ़ करके। करा किस राज्य के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी, कहां के मुख्यमंत्री हैं, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री का नाम है दोस्तों पुष्कर सिंह धामी, ठीक है, याद रखेगा। इन्होंने दूध मूल्य प्रोत्साहन योजना शुरू किया है, कहां पर, जाहिर सी बात अपने राज्य में शुरू किया होगा, उत्तराखंड में, ठीक है। श्रेष्ठ योजना किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा शुरू किया जा रहा है? इसको शुरू किया जा रहा है सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा, जिसके मंत्री हैं डॉक्टर वीरेंद्र कुमार। कौन है इसके मंत्री? हैं डॉक्टर वीरेंद्र कुमार। अच्छा एक बात तय है, जब तक नितिन सर कहते नहीं ना तो हम लोग लाइक करते हैं ना तो हम लोग शेयर करते हैं, हम लोग बड़े ईमानदार बच्चे हैं, नितिन सर के बड़े ईमानदार बच्चे हैं। नितिन सर ने कहा नहीं इसलिए हम वीडियो को लाइक भी नहीं करेंगे, और नितिन सर ने कहा नहीं तो हम वीडियो को शेयर भी नहीं करेंगे। कमेंट की बात तो बड़ी दूर की है, अरे कमेंट करने का समय किसके पास है? नितिन सर के पास समय है सब बनाने का, नितिन सर के पास समय है 10-15 वेबसाइट खोल के क्वेश्चन निकालने का, आपके पास समय नहीं है करंट अफेयर के ऊपर एक कमेंट करने का कि हाँ सर आप अच्छा पढ़ा रहे हैं। आप ऐसी कोई बात नहीं लिख सकते कि आपके बात को पढ़ के नितिन सर खुश हो जाएं, गदगद हो जाएं, ठीक है। नहीं, चलिए कोई बात नहीं। लिख रहा है किस राज्य सरकार ने हाल ही में वैश्विक फिनटेक हब बनाने के लिए फिनटेक गवर्निंग काउंसिल की स्थापना करने जा रहा है? तो राज्य सरकार है तमिलनाडु। कौन सा है? तमिलनाडु। कह किस राज्य सरकार ने हाल ही में विद्या दीवेना योजना के लिए छह सौ छियालीस छियासी करोड़ रुपए दोस्तों जारी किया है? यह आंध्र प्रदेश की बात है, ठीक है। तो ये सभी पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है जो कि योजनाओं से संबंधित हैं। आज हम लोगों ने एक योजना पढ़ा, केवल 1000 अटल इनोवेशन मिशन के तहत जो लैब बनाए जा रहे हैं वो पढ़ा, टिकरिंग लैब, ठीक है। लेकिन यहां पर योजनाओं से संबंधित मैंने आपको 10 अन्य सवाल भी बताए। इससे क्या होगा कि करंट अफेयर आपका और भी ज्यादा मजबूत होगा। और Study91 ही एक ऐसा चैनल है जो रोज एक दिन का नहीं 10 दिन के करंट अफेयर को रिवाइज कराता है, रोज रोज रिवाइज कराता है दोस्तों। क्यों? जितना ज्यादा रिवीजन होगा उतना ज्यादा फायदा आपको होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। कर दिसंबर 2021 में किस राज्य द्वारा उच्च जातियों के लिए एक सामान्य वर्ग आयोग बनाए जाने का निर्णय लिया गया है? अभी तक दोस्तों आपने ओबीसी आयोग को सुना होगा, एसटी आयोग सुना होगा, एससी आयोग सुना होगा, कभी दोस्तों जनरल के लिए भी कोई कमीशन सुना है? नहीं, आपने जनरल के लिए कोई आयोग नहीं सुना। पहली बार दोस्तों, पहली बार नहीं हो रहा है, इसके पहले दोस्तों याद रखेगा मध्य प्रदेश भी बना चुका है, ठीक है।
मध्य प्रदेश में पहले भी बन चुका है, लेकिन मामला यहाँ दिसंबर 2021 का है। याद रखें दोस्तों, हिमाचल प्रदेश ने, जी हाँ दोस्तों, हिमाचल प्रदेश ने अभी हाल ही में दोस्तों सामान्य वर्ग के लोगों के लिए भी एक आयोग बनाए जाने का निर्णय लिया है। किसकी तर्ज पर? मध्य प्रदेश की तर्ज पर। जी हाँ, मध्य प्रदेश की तर्ज पर मध्य प्रदेश में दोस्तों इस तरह की चीजें बनाई गई थी, ठीक है, याद रखिएगा। मध्य प्रदेश में एक और अलग काम किया गया था दोस्तों, यहाँ एक खुशहाली मंत्रालय बनाया गया था। क्या बनाया गया था? खुशहाली मंत्रालय। गजब का काम था ना, याद रखेगा, खुशहाली मंत्रालय भी बनाया गया था। तो ये भी दोस्तों याद रखेगा, एकदम डिफरेंट, एकदम अलग, ठीक है, तो याद रखेगा, ये भी बढ़िया सवाल है। यहां फिलहाल आपका हिमाचल प्रदेश हो जाएगा सही उत्तर, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। चलिए मैं आपको लेके चलता हूं दोस्तों बिल्स एंड एक्ट। क्यों दोस्तों, राज्य ने कौन कौन सा अधिनियम हाल फिलहाल में पारित किया, देश में कौन कौन से अधिनियम आए, तो मतलब कुछ पॉलिटिक्स टाइप का क्वेश्चन हम लोग देखते हैं यहां पर, ठीक है। तो पहला ये हो गया। दूसरा देखिए लिख रहा है कि मेघालय के कैबिनेट ने कितने नए जिले निर्माण को मंजूरी दिया। तो दोस्तों अभी हाल ही में पूर्वी पश्चिमी खासी हिल एक नया जिला बनेगा मेघालय में, इसको मंजूरी मिला है। यह है ना मामला वाली बात, बिल्स एंड एक्ट की बातें हैं। कह रहा है कारपोरेट मंत्रालय मामलों के मंत्रालय ने कानून कंपनी कानून समिति के कार्यकाल को कितने साल के लिए बढ़ा दिया है, तो एक साल के लिए इसे बढ़ा दिया गया। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट द्वारा अदालतों से जेलों में ई प्रमाणित प्रतियों को स्थानांतरित करने के लिए किस प्रणाली को शुरू किया गया है, तो फास्टर एक योजना है उसको स्टार्ट किया गया है। हाल ही में किस राज्य ने पर्यटकों के साथ दुर्व्यवहार को संज्ञेय अपराध घोषित कर दिया है, तो राजस्थान सरकार ने किया है कि राजस्थान में अगर कोई पर्यटक आया, उसके साथ किसी भी तरह का दुर्पराध हुआ, दुर्व्यवहार हुआ, तो यह संज्ञेय अपराध कहा जाएगा, बिना वारंट आपकी गिरफ्तारी होगी, ठीक है। हाल ही में किसने भारतीय नागरिकों के लिए इनर लाइन परमिट को समाप्त कर दिया है, तो वह राज्य है दोस्तों लद्दाख, ठीक है। इसने इनर लाइन परमिट को पूरी तरह से समाप्त कर दिया। इनर लाइन परमिट क्या होता है, किसी राज्य में जाने से पहले आपको राज्य सरकार से अनुमति लेनी पड़ती। अब लद्दाख जाने के लिए आपको किसी तरह की अनुमति लेने की जरूरत नहीं है। ऐसा जम्मू लद्दाख में नहीं था, ऐसा पूर्वोत्तर के भी बहुत सारे राज्य हैं, जैसे नागालैंड, जैसे मणिपुर, इन सब राज्यों में भी दोस्तों इनर लाइन परमिट है। अगर आपको चौबीस घंटे से ज्यादा राज्य में स्टे करना है तो सरकार को बताना पड़ेगा, यह होता है, ठीक है। अपने ही देश में इतनी इंक्वायरी। जी हां, हाल ही में चर्चा में रहे किस अनुच्छेद के तहत राज्यपाल कैदियों को क्षमादान दे सकते हैं। जिस प्रकार राष्ट्रपति क्षमादान देते हैं अनुच्छेद बहत्तर के तहत, उसी प्रकार यहां पर एक सौ इकसठ के तहत राज्यपाल भी क्षमादान दे सकते हैं। ऐसी बात भी चर्चा में रही थी, तो इसको भी एक बार देख लीजिए, ठीक है। हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट ने किस स्थान पर केंद्रीय विश्वविद्यालय को बनाए जाने को मंजूरी दिया है, तो एक नया केंद्रीय विश्वविद्यालय बनाया जा रहा है आपके लद्दाख में, ठीक है, याद रखेगा, ठीक है, लद्दाख में एक केंद्रीय विश्वविद्यालय बन रहा है, वो भी ध्यान दीजिएगा। करा हाल ही में, अच्छा, राजा महेंद्र प्रताप के नाम पे राज्य विश्वविद्यालय कहां बनाया जा रहा है बताइए? राजा महेंद्र प्रताप सिंह के नाम पर राज्य विश्वविद्यालय बनाया जा रहा है आपके अलीगढ़ में, ठीक है, याद रखेगा।
आयुष विश्वविद्यालय की स्थापना कहां पे किया जा रहा है? गोरखपुर में, ठीक है, आयुष विश्वविद्यालय। और विधि विश्वविद्यालय कहां बनाया जा रहा है? तो रामनाथ कोविंद ने आधारशिला रखा था, राष्ट्रपति जी ने, वो प्रयागराज में रखा गया था। यह भी याद रखेगा, विद्यालय से संबंधित बातें हैं। हाल ही में किस राज्य ने नई ईवी पॉलिसी लॉन्च किया? तो ईवी पॉलिसी लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य महाराष्ट्र। कौन सा है? महाराष्ट्र राज्य, ठीक है। पढ़िए आराम से, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। देखिए अगर आपको लग रहा है कि नितिन सर वाकई मेहनत कर रहे हैं तो यार सहयोग करिए, साथ दीजिए, इससे ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा, ठीक है। आगे देखिए, करा है भारत को किस श्रेणी में अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन परिषद, जी हां दोस्तों, समुद्री संगठन परिषद के लिए एक बार फिर से चुन लिया गया है। तो यहां पर जो कैटेगरी वो बताना है, कैटेगरी ए, कैटेगरी बी, या फिर अध्यक्ष के रूप में या फिर पर्यवेक्षक के रूप में। तो ध्यान दीजिएगा यहां श्रेणी बी में दोस्तों चुना गया, किसमें? श्रेणी बी में भारत को चुना गया, ठीक है। श्रेणी बी में भी दस देश है, श्रेणी ए में भी दस देश है, ठीक है। तो याद रखेगा यहां चुना गया। अब बात आती को दस देश कौन कौन से हैं जिसमें भारत भी है, तो याद रखे दोस्तों उसमें भारत है, याद रखेगा। अभी जर्मनी को हरा करके अर्जेंटीना ने क्या जीता बताइए? जूनियर हॉकी विश्व कप जीता ना, जो कलिंगा स्टेडियम उड़ीसा में खेला गया, वो अर्जेंटीना देश है। और आपका कौन सा? ऑस्ट्रेलिया देश है, और आपका ब्राजील देश है, और आपका कनाडा है, फ्रांस है, जर्मनी है, नीदरलैंड है, स्पेन है, स्वीडन है, और संयुक्त अरब अमीरात है, जो आज हम लोगों ने पढ़ा, जिसने जो है एक सप्ताह में साढ़े चार घंटा केवल कार्य करने की अनुमति दिया दोस्तों। ऐसा ये दोस्तों श्रेणी बी में। श्रेणी ए में थोड़े बड़े बड़े देश हैं, जैसे आपके चीन हो गया, ग्रीस हो गया, इटली हो गया, जापान, नॉर्वे हो गया, पनामा हो गया, कोरिया हो गया, रूस हो गया, आपका यूके हो गया, ग्रेट ब्रिटेन हो गया, आयरलैंड हो गया, और आपका अमेरिका हो गया। ये सब श्रेणी ए में है, और हमारा देश क्या है? श्रेणी बी में है, तो इसको भी आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। आइए आगे देखिए, कुछ अच्छे पॉइंट मैं आपको देता हूं देश विदेश की खबरें। देश विदेश की कौन कौन सी खबरें अभी चर्चा में नहीं, पहला ही हो गया। दूसरा लिख रहा है हाल ही में किसने अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन को पर्यवेक्षक का दर्जा दिया दोस्तों? तो याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन को पर्यवेक्षक का दर्जा दिया है किसने? हमारे यूएनजीए ने, संयुक्त राष्ट्र जनरल असेंबली ने दिया दोस्तों, उसको याद रखिएगा। संयुक्त राष्ट्र महासभा के हालिया प्रस्ताव के अनुसार बांग्लादेश और नेपाल की नई श्रेणी क्या है दोस्तों? तो अभी इन दोनों देशों को उठा करके विकासशील देश में रख दिया गया। अभी तक दोस्तों यह अल्प विकसित देश में गिने जाते थे, लेकिन अब इन्हें विकासशील देश में रख दिया गया। जिस कैटेगरी में भारत है उसी कैटेगरी में दोस्तों यह बांग्लादेश और नेपाल आ चुके हैं। करा अमेरिका और ब्रिटेन के साथ किस देश ने हाल ही में नए रक्षा गठबंधनों के लिए एक पनडुब्बी समझौता किया दोस्तों? तो याद रखेगा यह ऑस्ट्रेलिया के साथ किया गया। अभी हाल ही में आपने पढ़ा था दोस्तों कि रूस वह देश था जिसने पनडुब्बी से हाइपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण किया था। वह देश कौन सा था? वह देश रूस था। एक सवाल और पढ़ा था, रेल से दागी जाने वाली बैलिस्टिक मिसाइलों का परीक्षण किसने किया? आपने पढ़ा था उत्तरी कोरिया ने किया था, ठीक है।
हॉसोंग 8 नाम का एक सुपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण किसने किया था? वो भी उत्तरी कोरिया ने किया था, वो भी आप याद रखिएगा, ठीक है। करा वर्ल्ड एक्सपो जो 18 से लेकर 23 नवंबर 2021 तक आयोजित किया गया, कहां आयोजित हुआ था? यह आयोजित हुआ था दुबई में। कहां पर? दुबई में। जो भारत के अंदर डिफेंस एक्सपो है वो फरवरी 2022 में आयोजित किया जाएगा गांधीनगर गुजरात में, ठीक है। डिफेंस एक्सपो, ये वर्ल्ड एक्सपो है, वो डिफेंस एक्सपो है, कंफ्यूज मत होइए, एक एक शब्दों पर ध्यान दीजिए और क्लैरिटी के साथ पढ़िए। मैं आपका डेढ़ दो घंटा नहीं लेना चाहता, मैं चाहता हूं कम समय में मैं कैसे ज्यादा दे दूं, ठीक है। दोस्तों आजकल आप सोच रहे होंगे मैं क्लास लाइव क्यों नहीं दे रहा हूं। देखिए मैं अगर इसी करंट अफेयर की क्लास को लाइव पढ़ाता हूं ना तो आपका जाता है समय एक घंटा साठ मिनट आप खर्च करते हैं, लेकिन जब मैं इस क्लास को लाइव नहीं होकर पढ़ाता हूं तो आपकी क्लास जाती है तीस से पैंतीस मिनट अधिकतम, ठीक है। तो आपका जो आधा घंटा सेव होता है ना, ये मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि कैसे भी करके मैं उतनी ही शिद्दत के साथ, उतनी ही लगन के साथ पढ़ाऊं, लेकिन आपका समय बचे। आपका समय कब बचेगा? जब मैं ऐसे पढ़ाऊंगा। क्यों? इस तरह की क्लास में हमको इधर उधर की बातें नहीं करनी पड़ती, हमको सिर्फ फोकस होकर के आपको पढ़ाना पड़ता है। तो मुझे स्पेशली बहुत अच्छा लगता है, उम्मीद करता हूं आपको भी अच्छा लगेगा, ठीक है। थोड़ा ध्यान से देखिए, मजा आएगा। करा किस देश ने नवंबर 2021 में 21वीं आईओआरए मंत्रिपरिषद की बैठक की दोस्तों मेजबानी किया? वो देश है दोस्तों बांग्लादेश, ठीक है। मेटावर्स प्लेटफॉर्म डिसेंट, डिसेंट्रालैंड के साथ एक समझौते के बाद कौन सा देश एक डिजिटल दूतावास स्थापित करने जा रहा है दोस्तों? ये बारबाडोस है, ठीक है। बारबाडोस ने अभी आपको याद होगा दोस्तों, इसने जो है यूके की महारानी एलिजाबेथ को हटा करके दोस्तों अपना नया राष्ट्रपति भी चुना, ठीक है, वो भी याद रखेगा। करा भारत हाल ही, भारत नहीं, हाल ही में one sun one world one grid की पहल कहां शुरू किया गया? अभी आपका कॉप 26 का जो समिट हुआ था ग्लासगो में, वहीं गए थे, वहीं मोदी जी ने ये कॉन्सेप्ट दिया। हाल ही में किस देश द्वारा जेंडर एक्स मार्कर के साथ पासपोर्ट जारी किया जा रहा है? अमेरिका द्वारा जारी किया जा रहा है। करा मार्क जुकरबर्ग ने फेसबुक का नया नाम क्या कर दिया? फेसबुक का नाम बदल करके मेटा कर दिया गया, इसे भी आप याद रखिएगा, ठीक है। तो चलिए आज के सवालों का सिलसिला ही समाप्त होता है दोस्तों। जल्द ही आपका एग्जाम होने वाला सीबीटी टू का और ग्रुप डी का। तो दोस्तों आपने बहुत बार विस्तार से विषय को पढ़ा होगा, तो हम लोगों ने सोचा क्यों ना विस्तार से ना पढ़ाकर सीधे लिए सीधे सीधे आपके लिए एक मॉक टेस्ट सीरीज अरेंज किया जाए। दोस्तों अच्छी बात यह है कि देखिए सीबीटी टू का मॉक टेस्ट सीरीज जो है दोस्तों ये 299 का है और ग्रुप डी का जो है ये केवल दो सौ उनचास का है। दोस्तों इतने रुपए में आप सीबीटी टू की किताब लेके आएंगे, मैं अंतर समझा दे रहा हूं, सुनिए मेरी बात ध्यान से। सीबीटी टू की मार्केट से किताब उठाएंगे ना, दो ढाई सौ की किताब आप उठाएंगे या दो सौ रुपए की, ठीक है। लेकिन यहां पे आपको स्मार्ट PDF भी दिया जा रहा है, मतलब पूरा टेस्ट दीजिए ऑनलाइन, ठीक है। टेस्ट देने के बाद वीडियो सोल्यूशन देखिए, अलग-अलग सब्जेक्ट में आपने कहां गलत किया, एक-एक प्रश्न आपको समझाया जा रहा है, पढ़ाया जा रहा है, और उसके साथ-साथ PDF भी लीजिए, ले जाइए PDF, ठीक है, घर बैठ के स्टडी करिए, ठीक है। तो इतनी चीजें दी जा रही हैं, मुझे नहीं लगता कि इससे ज्यादा आपको कुछ मिल सकता है। सबसे बड़ी बात है बाईलैंग्वेज, ठीक है जी हां, Study91 दोस्तों यहां पर बाईलैंग्वेज दे रहा है क्वेश्चन, यानी क्वेश्चन हिंदी इंग्लिश दोनों भाषा में होंगे। तो अब किस बात का देर, ये हमारे हेल्पलाइन नंबर है, कॉल कीजिए, संपर्क कीजिए और बैच लीजिए। इसके अलावा दोस्तों Study91 ने बहुत सारे कोर्सेज खत्म कर दिए पढ़ाकर, बहुत सारे विषय फ्री में आपको पढ़ा दिए गए यूट्यूब पर, तो उसका ई बुक भी अवेलेबल है जो आप हमारे वेबसाइट या एप्लीकेशन से परचेज कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आज की कहानी समाप्त होती है। मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। Thank you, thank you so much.